आज हम बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी pavbhaji. इसके लिए हम पहले ये चटपटी मसालेदार भाजी तैयार करेंगे। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल की जो भाजी होती है वो बनके तैयार होती है। कुछ ही मिनट्स में आप ये टेस्टी pavbhaji घर पे बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपी से हम इसे बनाएंगे। गर्मा गर्म पाव सेक कर इसे सर्व करें। सर्दियों के मौसम में pavbhaji का अलग ही मज़ा है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैं सब्जियों को गलाने के लिए कुकर में डाल रही हूँ। तो मैंने डाले हैं आलू एक कटोरी, एक कटोरी ही हम फूल गोभी डालेंगे। इसी के साथ पत्ता गोभी डालेंगे एक कटोरी, गाजर भी डाल देते हैं इसमें। गाजर के साथ आप थोड़ा सा चुकंदर भी डाल सकते हैं अगर आपके पास हो। अब मैं मटर डाल रही हूँ, ये है ताज़ी हरी मटर, ये आधी कटोरी डालेंगे। तो ये गलने में थोड़ा टाइम लेती है इसलिए मैं इसको इसके साथ ही डाल रही हूँ। बाद में हम थोड़ी मटर और ऐड करेंगे। पानी डाल के इसमें डालेंगे नमक, pavbhaji masala, थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं, इससे कलर बढ़िया आता है भाजी में। सब चीज़ों को अच्छा सा मिक्स दे के और फिर कुकर का लिड लगा के हम इसको स्टीम करेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर तीन सीटी आने तक इसे हम पकाएंगे। इसके अलावा मैंने और भी कुछ सब्जियां ली हैं। यहाँ पे है प्याज बारीक कटी हुई, शिमला मिर्च भी बारीक कटी हुई है। इसी के साथ हम टमाटर को भी बारीक काट के रख लेंगे। तो तीनों चीज़ एक एक कटोरी काट के पहले रख लें। इसे गलने में टाइम नहीं लगता, इनको हम अलग से डालेंगे। हरी मिर्च और अदरक और लहसुन का पेस्ट भी तैयार करके आप रख लें। कुकर में जब तीन सीटी आ जाएं उसके बाद इसकी स्टीम अपने आप निकलने दें और फिर चेक करें। तो यहाँ पे ये सब्जियाँ आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से गल गई हैं, लेकिन pavbhaji के लिए हमें इनको मैश करना है। तो यहाँ पे एक मैशर की मदद से अच्छी तरह से इनको मैश कर लिया है मैंने। तो बिल्कुल अच्छे से मैश करें तभी भाजी अच्छी बनती है। सब सब्जियाँ बिल्कुल बढ़िया सी मैश हो गई हैं। पानी हम अभी ऐड नहीं करेंगे और बनाएंगे इसका मसाला। तो पैन में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल और साथ ही में Butter. दोनों चीज़ डालें क्योंकि Butter का अपना फ्लेवर और टेस्ट होता है भाजी में। यहाँ मैं बहुत ज़्यादा Butter और Oil यूज़ नहीं कर रही हूँ। अब जब ये गर्म हो जाएगा इसमें प्याज डाल देंगे। बारीक कटी हुई प्याज को अच्छी तरह से भूनें हल्का सुनहरा होने तक। जब वो थोड़ी सी सुनहरी हो जाएगी तब उस स्टेज पे आप डाल दें इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट जो हमने बना के रखा है। तो इसको आप दो चम्मच डालें अच्छी क्वांटिटी में, तभी ये बढ़िया लगता है भाजी में। अब लो फ्लेम पर इसे भी भून लेंगे। प्याज के साथ इसे भूनें ताकि प्याज भी जले नहीं और दोनों चीज़ें साथ में भुन जाएं। तो देखिए बढ़िया सा भुन गया है। अब हम इसमें हरी मिर्च भी डाल देते हैं। हरी मिर्च को हल्का सा सौटे करेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च जो हमने बारीक काट के रखी हुई है, उसे भी अब मिला देते हैं। इसे हमने प्रेशर कुक नहीं किया क्योंकि शिमला मिर्च को गलने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और साथ ही इसका फ्लेवर भूनने से बढ़िया आता है। ये देखिए इतनी बढ़िया सी भुन गई है ये। एक दो मिनट आप इसको चलाएंगे तो ये भुन जाती है। अब टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर अच्छे से यहाँ पे गलाने के लिए हम थोड़ा सा इसको सौटे करेंगे और फिर डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक और उसके बाद इसको हम ढक के पकाएंगे। टमाटर को यहाँ पे पहले हमने सौटे किया, उसके बाद इसमें नमक ऐड किया है ताकि उनका कच्चापन निकल जाए और भुनी हुई खुशबू आए। तो अब गलाने के लिए मैं थोड़ा सा इसको ढक के रख रही हूँ ताकि सभी चीज़ें अच्छे से ब्लेंड हो जाएं। ढक के इसको पका लेते हैं बस दो मिनट के लिए।
इन चीज़ों को गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो फटाफट से इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा ये एकदम पेस्टी सा हो गया मिक्सचर। अब फिर भी इसको अगर आप मैश करना चाहें तो एक मैशर की मदद से अच्छी तरह से और मैश कर लें। अब ये अच्छे से मैश हो गई है तो इसमें डालेंगे एक चम्मच pavbhaji masala, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे यहाँ पे, कश्मीरी मिर्च एक चम्मच। बस ये दो ही मसाले मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं, इससे ज़्यादा हम मसाले ऐड नहीं करेंगे। हमने ऑलरेडी जब सब्जियाँ बॉईल की थी उसमें भी pavbhaji masala डाला था। इस मसाले को मैंने अच्छी तरह से भून लिया करीब तीन चार मिनट तक। अब हम इसमें मैश करी हुई सब्जियाँ डाल देंगे और अब हमें इसको ब्लेंड करना है अच्छी तरह से मसालों के साथ। बढ़िया सा मिक्स देंगे। अभी आप देख सकते हैं ये मिक्सचर एकदम थिक लग रहा है, तो यहाँ पे इसको एक मिक्स दे देते हैं। उसके बाद चेक करेंगे, अगर आपको लगे ये थिक है तो इसमें थोड़ा पानी मिला दें और अच्छी तरह से इसको पकाएं। जितनी अच्छी तरह से आप ये भाजी भूनेंगे उतना ही बढ़िया इसमें टेस्ट आएगा। तो अभी मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया और इसको तीन चार मिनट तक भून लिया मसालों के साथ। अब हम इसमें पानी मिलाएंगे। तो यहाँ मैंने करीब एक कटोरी पानी डाला है। थोड़ा थोड़ा करके ही पानी मिलाएं, अगर भाजी बहुत पतली हो जाएगी तो टेस्टी नहीं लगेगी। अब इसमें अच्छे से बॉईल आ रहा है, आप देख सकते हैं इसको पकते हुए करीब चार पाँच मिनट हो गए हैं। तो हर स्टेज पर इसी तरह से भूनें और सही तरह से अगर आप पकाएंगे तो फिर ये भाजी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब थोड़ी सी यहाँ मैं फ्रोज़न मटर डाल रही हूँ, क्योंकि जो मटर हमने डाली थी वो अच्छी तरह हमने मैश कर दी है। अलग से जो मटर डालते हैं उसका टेस्ट भी अलग आता है और भाजी देखने में भी बढ़िया लगती है। ऊपर से फ्रेश हरा धनिया डाल दें थोड़ा सा और बस एक मिक्स दे दें। अब इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे हम, एक बॉईल आने देंगे मटर के साथ। अब नींबू के रस के बिना तो pavbhaji बिल्कुल इनकम्प्लीट होती है, तो भाजी में डाल देते हैं आधे नींबू का रस। ऊपर से भी आप सर्व करते समय डाल सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी भाजी हमारी बन गई है, तैयार है सर्व करने के लिए। Butter आप अपने चॉइस से इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा Butter और डालेंगे हम जब इसे सर्व करेंगे। टेस्टी भाजी बनके तैयार हो गई है, इसे निकाल लेते हैं। तो घर की बनाई हुई जो भाजी है वो बहुत ही स्पेशल होती है, क्योंकि एक तो हम हर चीज़ बहुत ही सफाई से बनाते हैं, दूसरा हम यहाँ पे Oil Butter वगैरह बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करते। भाजी तैयार है, अब हम फटाफट से पाव सेक लेते हैं। पाव को भी बिल्कुल हम बाज़ार स्टाइल का सेकेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा Butter डाल रही हूँ एक पैन में। गर्म होने पे इसमें थोड़ी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दें, थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालें, भाजी भी डाल दें एक चम्मच, अच्छी तरह से इसको मिक्स दे के। और अब इसके ऊपर हम पाव रखेंगे। पाव को कोट कर दें इन सभी चीज़ों से, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और पाव बिल्कुल भी फीके नहीं लगते। साथ ही हमने जो ये Butter डाला है उससे हल्का हल्का ये रोस्ट हो जाता है। और ये देखिए एकदम परफेक्ट पाव बन गए ना, बिल्कुल मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया। गर्मा गर्म pavbhaji तैयार है सर्व करने के लिए। फ्रेंड्स, रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, अच्छी लगे तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट करें ताकि सारी नई रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको मिले और आप कोई भी रेसिपी मिस ना करें। हमारे साथ बने रहें Swadya Rasoi में, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।